हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। SSC GD भर्ती 2021 पिछला वीडियो जब मैंने बनाया था तो काफ़ी लोगों को मन में डाउट था। आज उस डाउट का भी मैं आपको जवाब देने वाला हूँ। तथा काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि सर कितने पद पर भर्ती आने की संभावना है, तो ये भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। कौन-कौन भर सकते हैं, महिला भी पुरुष दोनों ये फॉर्म भरते हैं, उनकी उम्र क्या होनी चाहिए, कितना फ़ी लगेगा फॉर्म भरने में, फॉर्म भरते समय किस बात को ध्यान रखना है, Syllabus क्या है, कौन से टॉपिक से कहाँ से क्वेश्चन आता है, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो से देने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। काफ़ी लड़के कमेंट किए थे कि सर वीडियो बनाकर जानकारी दीजिए। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि 25 मार्च से आपका आवेदन शुरू हो जाएगा, तो लास्ट तिथि क्या होगा और कब से एग्जाम होंगे, ये एक ही वीडियो में आपका सारा डाउट क्लियर हो जाने वाला है। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देखिएगा कि आप ये देखिए न्यूज़ 18 हिंदी का ही आप अपडेट अब देखिए आर्टिकल निकाल कर, तो SSC GD कॉन्स्टेबल भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जल्द, जाने योग्यता और आयु सीमा। ठीक, तो इसका कब से नोटिफिकेशन आएगा और कब से परीक्षा आएगा, ये सभी जानकारी इसमें दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से मैं पढ़कर आपको सुनाता हूँ। कर्मचारी चयन आयोग जो कि SSC जल्द ही केंद्रीय पुलिस बलों में कांस्टेबल जीडी पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करने वाला है। SSC के परीक्षा कैलेंडर के अनुसार नोटिफिकेशन 25 मार्च को आधिकारिक website S S C dot N I C dot in पर जारी किया जाएगा। देखिए यहाँ पर कैलेंडर है और ये ऑफिशियल आपका वेबसाइट है, ठीक, SSC वाला यहाँ पर देख सकते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, और इस पर आइएगा तो यहाँ से देख सकते हैं आप। इस पद पर चयन के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी देना होता है। आपको बता दें कि परीक्षा 2 अगस्त से लेकर 25 अगस्त 2021 तक संपन्न होगी। तो ये सभी जानकारी इसमें दिया हुआ है कि कब परीक्षा संपन्न होगी, कब आपका नोटिफिकेशन आउट होगा, लास्ट डेट क्या होगा, ये इसमें आपको साफ साफ बताया है। यहाँ पर महत्वपूर्ण तारीख याद रखिएगा क्योंकि काफ़ी लोग भूल जाते हैं, ऐसे मैं आपको वीडियो बनाकर याद दिलाते रहूँगा। SSC GD कॉन्स्टेबल नोटिफिकेशन जारी होने की जो 25 तारीख है, 25 तारीख को आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और उसी समय से आप आवेदन भी शुरू कर सकते हैं। 25 तारीख से ही आप फॉर्म भी भर सकते हैं। यहाँ पर दो तीन बात ध्यान में रखना होगा कि फॉर्म भरते समय कोई भी जल्दीबाजी नहीं करना है, क्योंकि अगर फॉर्म भरते समय कुछ भी आपका गलती होता है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फिर फंस जाइएगा और फिर दिक्कत हो सकता है। ठीक, यहाँ पर देखिए SSC GD कॉन्स्टेबल भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन अंतिम तारीख जो है ये तीस, दस मई है। दस मई अंतिम तारीख है और आपको 25 मार्च के शुरुआत हो रहा है। ठीक, तो आपके पास अच्छा खासा समय होगा भरने के लिए। इत्मीनान से ये देख लीजिएगा कि आपको क्या लेना है, जैसे बीएसएफ लेना है, सीआरपीएफ लेना है, सीआईएसएफ लेना है, आईटीबीपी लेना है, SSB, किस क्षेत्र में आपको जाना है ये ध्यान से आप देख लीजिएगा और सबका देख लीजिएगा कि वो जॉब क्या करते हैं। ठीक, सबसे पहले आप बस फॉर्म मत डालिए, अभी आपके पास जो सात दिन बचा हुआ है, इस सात दिन में ये देखिए कि हमको किस क्षेत्र में जाना है। ठीक, ये सबसे पहला आपका ड्यूटी होना चाहिए और वहीं आपको प्रेफरेंस होगा सबसे पहला में। ठीक, ये ध्यान में रखिएगा, पहला दूसरा जैसे जैसे आपका होगा नंबर के अकॉर्डिंग ही दिया जाता है, लेकिन आपका प्रेफरेंस आपको पता होना चाहिए कि मुझे सबसे पहले किसमें जाना है। SSC GD परीक्षा की तारीख 2 अगस्त से लेकर 25 अगस्त, तो, तो तारीख भी यहाँ पर पहले ही तय कर दिया गया है कि आपका परीक्षा जो होगा ये टोटल आपको 23 दिन में परीक्षा कंडक्ट करा लिया जाएगा, 23 से 24 दिन में। ठीक, और सीबीटी एग्जाम, एग्जाम होता है ये। आयु सीमा देख लीजिए, बार बार लड़के पूछ रहे थे कि सर आयु सीमा क्या है इसमें, तो देखिए इसमें आयु सीमा लिमिटेड ही होता है जनरल कैंडिडेट के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए। जनरल जो कैंडिडेट है 18 से 23 वर्ष है उनकी आयु सीमा, लेकिन ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट के जैसे छूट मिलता है ओबीसी को 3 साल और एससी एसटी कैंडिडेट को 5 साल, वो छूट इसमें लागू होता है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है और इसमें आपको जो आयु की सीमा छूट दिए जाते हैं ओबीसी को और एससी एसटी को, इसमें लागू होता है। ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। बिहार वाले ये मत, बिहार के जो भी कैंडिडेट है ये मत सोचिएगा कि इसमें ईबीसी लागू होता है, नहीं, ईबीसी और बीसी सेकंड इसमें लागू नहीं होता है, यह बात भी ध्यान में आप रखिएगा। इसमें तीन चार ही कैटेगरी होते हैं, जैसे कि जनरल होगा, ई डब्ल्यू एस होगा आपको, जनरल में इसकी अनरिजर्व जिसे बोला जाता है, अनरिजर्व होगा आपको कैटेगरी में होगा, फिर आपको ई डब्ल्यू एस होगा, ओबीसी होगा, एस सी होगा और एस टी होगा, ठीक। आगे देखिए सीबीटी परीक्षा का पैटर्न। परीक्षा का पैटर्न मैं सबसे पहले आपको Syllabus समझा देता हूँ कैसे कहाँ से क्वेश्चन आता है। देखिए जीडी पदों के लिए होने वाली परीक्षा 100 अंकों के ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होते हैं। ऑब्जेक्टिव आपको 100 क्वेश्चन होगा। परीक्षा में कुल 100 प्रश्न पूछे जाते हैं जो चार भागों में डिवाइड होते हैं। इसके चार भाग पच्चीस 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 कर कर आपको 100 क्वेश्चन होंगे। परीक्षा में जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, गणित और अंग्रेजी के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक। और यहाँ पर देखिए इसका जो स्तर होता है ये दसवीं कक्षा का स्तर होता है और वहीं से आपको क्वेश्चन पूछा भी जाता है, ठीक। परीक्षा के लिए आपको नब्बे मिनट का समय मिलेगा। मीन्स कि टोटल आपके पास सौ क्वेश्चन रहेंगे। आपको ऑनलाइन एग्जाम है तो ये आराम से इसमें से पचासी से नब्बे क्वेश्चन कर सकते हैं। बस मेरा एक ट्रिक अपनाइए और देखिए आप आराम से कर लीजिएगा। पिछले बार जो पेपर हुआ है वो भी सीबीटी एग्जाम हुआ है, मीन्स कि कंप्यूटर बेस, सब बस वही क्वेश्चन सारा देख लीजिए, सारा क्वेश्चन देख लीजिए, बस करेंट अफेयर में अपडेट करते जाइएगा। जैसे कि वो करेंट अफेयर पूछा होगा दो हज़ार उन्नीस का, ठीक, तो आपको क्या कर लेना है 2021 और 2020 के अपडेट में हो जाना है। ज़्यादातर 2000 आपको 21, क्योंकि आपको अगस्त में एग्जाम होगा तो 2021 से ही करेंट अफेयर पूछा पूछेगा, ठीक। पाँच से छः करेंट अफेयर आपको पूछेगा, ठीक। बाकी स्टैटिक्स पोर्शन से आपको बीस क्वेश्चन रहता है, जनरल आपको जो नॉलेज से क्वेश्चन रहता है, ठीक। तो ये काम कर लीजिएगा। पूरा मैं Syllabus आपको बता देता हूँ। जैसे जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन आता है। पच्चीस क्वेश्चन में आप देखिएगा कि इसमें से आप तेईस से चौबीस क्वेश्चन कर सकते हैं अगर अच्छे से तैयारी कीजिएगा तो, ठीक। क्योंकि अभी भी आपके समय है, अभी भी आपके पास समय है, समय के अकॉर्डिंग आप यूटिलाइज कीजिए और एक घंटा डेली रीजनिंग पर दीजिएगा तो समझिए कि चौबीस से पच्चीस क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, पूरा टोटल क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि रीजनिंग का क्वेश्चन आसान होता है। और इसे करने के लिए आपको प्रैक्टिस क्या करना है, तो जो एग्जाम हो चुका है सीबीटी जो पिछले बार हुआ है वही पेपर निकाल कर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक। इसमें यहाँ देखिए एनालिटिकल एप्टीट्यूड के तहत अर्थमेटिक रीजनिंग, ठीक, यहाँ पर आपको series, blood relation, coding decoding, blood calendar, cube, dice, mirror image, non verbal series, number ranking, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं कि अलग अलग जो है ये दिया रहता है, ठीक। आपको जैसे मिरर से भी क्वेश्चन आता है, आपको वाटर मिरर से क्वेश्चन आता है, आपको एज निकालने का क्वेश्चन दे सकता है, आपको डाइस से क्वेश्चन देता है। तो ये रीजनिंग में जो भी आप लोग पढ़े हैं बस प्रैक्टिस करते रहिएगा और लेवल टेंथ ही रहेगा इसका, ये भी ध्यान में रखिएगा। जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन जो पूछेगा तो यहाँ पर क्या है, तो टोटल मैं बता देता हूँ कि यह करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछता है, इंटरनेशनल, नेशनल, और फिर आपको जैसे भारत के प्रसिद्ध स्थल, पुस्तक, लेखक, लेखक से क्वेश्चन पक्का पूछता है, एक से दो क्वेश्चन। जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछता है आपको, जनरल साइंस टेंथ तक आपको पढ़ना होगा, भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, और ज्यादातर यहाँ क्वेश्चन जो पूछता है आविष्कार और आविष्कारक से क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक। भूगोल देखिए, धरोहर देखिए, आविष्कार और खोज यहाँ देखिए साफ साफ दिया है। महत्वपूर्ण तारीख देख लीजिएगा, जैसे कि दिवस होता है, इंटरनेशनल नेशनल दोनों देख लीजिएगा। बाकी मैं इसमें कराते रहूंगा आप लोगों को। भारतीय इतिहास, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय राजनीतिक, भारतीय संसद के बारे में इसकी संविधान और संविधान में आपको पढ़ना होगा भारतीय संसद, तो ये आपको आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक। इसी से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे आपको जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस में। फिर आपको एलिमेंट्री मैथमेटिक्स में आपको क्या पूछे जाएंगे, जैसे नंबर सिस्टम से क्वेश्चन तीन से चार क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक। फिर पूर्ण संख्या की गणना, दशमलव अंश संख्या, आपको इसी में आपको समानुपात, अनुपात, समय, ठीक, जैसे समय और दूरी होता है, एक समय और कार्य होता है, ये सब आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, परसेंटेज से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक। लाभ हानि से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंपाउंड एंड सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चन एक दो पूछे जाते हैं, तो ये आपको एलिमेंट्री मैथमेटिक्स में पढ़ना है। और बात रहा हिंदी अंग्रेजी, काफ़ी लड़के पूछ रहे हैं कि सर दोनों लगाना पड़ेगा, नहीं, आपको हिंदी इंग्लिश, इंग्लिश में मात्र एक ही लगाना पड़ेगा, या तो हिंदी लीजिए या तो इंग्लिश लीजिए। तो ज़्यादातर जो हिंदी बिल्ड वाले स्टूडेंट होते हैं जैसे कि उत्तरी भारत के, वो हिंदी ही लगाते हैं। और हिंदी में आप पूर्णतः जानिए कि पिछली बार जब मैंने तैयारी कराया था तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे, मेरा ऑफलाइन में मैंने तैयारी कराया था कि बहुत से कि पच्चीस में चौबीस वो लाए थे, चौबीस। और ये चौबीस लाना आपको लगेगा कि बहुत वास्ट है हिंदी में, नहीं, चौबीस ला सकते हैं। हिंदी ही ऐसा स्कोर है जो आपको अच्छा में पूरा पूरा क्वेश्चन कर कर आप अच्छा नंबर ला सकते हैं। और जिसका हिंदी में और रीजनिंग में बाजी मार दिया समझिए उसका रिजल्ट हो गया। और जिसका थोड़ा सा मैथ भी सही है और जीके जीएस भी सही है उसका समझ लीजिए कि मेरिट बन गया। तो इस बार मेरिट में आधा लोग छट चुके हैं, ये तो आपको पता होना चाहिए कि एक लाख नौ हज़ार के करीब आपको टोटल दिया गया था रिजल्ट मेडिकल और री मेडिकल होने के बाद, लेकिन सीटों की संख्या देखा जाए तो साठ हज़ार के करीब ही है। तो टोटल फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट के करीब आपको देखिएगा, अब इसकी आधा लड़के छट गए हैं, आधा लड़के जो हैं ये आपको मेरिट में छट गए हैं, मेरिट नहीं बना है, तो वो लोग भी अपनी जिद्दोजहद के साथ लगेंगे। बहुत से लड़कों का एज खत्म हो चुका होगा, लेकिन बहुत से लड़कों का एज बचा होगा, वो इस बार कोशिश करेंगे पूरे जोरदार तरीके से ये एग्जाम देने के लिए और एग्जाम निकालने के लिए, और उन्हीं लोगों के साथ नए स्टूडेंट का कंपटीशन होगा, ठीक। तो आपको अच्छे तरीके से तैयारी करना है। पुराने स्टूडेंट क्या करना है, जो लोग मेरिट में छठे हैं वो बस रिवीजन करते रहिए, क्योंकि आपको टेक्टिक पता है कैसे निकालना है, बस प्रैक्टिस करते रहिए। और जो नए स्टूडेंट है उनको सभी चैप्टर आपको पढ़ने के लिए एक एक घंटा आपको दीजिएगा, एक घंटा आपको जनरल रीजनिंग पर दे दीजिएगा, एक से दो घंटा आपको जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस पर दे दीजिएगा, एक से एक घंटा मैथमेटिक पर दे दीजिएगा, और आपको एक घंटा हिंदी पर। तो समझिए कि आप पचासी से नब्बे क्वेश्चन कर लीजिएगा, एक घंटा अभी से देते हैं तो। ये मत देखिए कि जब परीक्षा स्टार्ट होगा उस समय तैयारी करेंगे, नहीं, अभी से तैयारी में लग जाइए। और तैयारी में क्या करना है, डेली एक सेट बनाइए जो पिछला बार हो चुका है सीबीटी, वो सिर्फ बना लीजिए, दो तीन बार उसको रिवीजन कर लीजिए, कुछ पढ़ने की जरूरत ही आपको नहीं है, वहां से आपका आराम से हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सिलेक्शन की प्रक्रिया में क्या होता है, काफी लोग पूछते हैं कि सर इसमें कैसे क्या होता है। सबसे पहले आप फॉर्म भरिएगा, फिर आपका एडमिट कार्ड आएगा, फिर आपका रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम में इसकी आपको क्या होता है, सीबीटी होता है। जैसे सीबीटी होगा उसमें आपको पास किया जाएगा लड़कों को, ठीक, पास किया जाएगा तो उनको बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, फिर फिजिकल में जो लोग पास होंगे फिर उनको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, फिर मेडिकल में जो लोग मान लीजिए फिर दोबारा मेडिकल जो लोग छटते हैं उनको री मेडिकल दिया जाता है, उनका री मेडिकल भी किया जाता है। फिर सम्मिलित रूप से मेडिकल और री मेडिकल सभी कैंडिडेट को मिलाकर मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है, यह प्रक्रिया अपनाया जाता है, ठीक। आवेदन शुल्क कितना लगता है, काफी लोग फी के बारे में पूछे, देखिए आवेदन शुल्क इसमें ना के बराबर लगता है, जो समान वर्ग के उम्मीदवार है उनको सौ रुपया लगता है, ठीक। और जो सभी वर्ग के महिला के जो उम्मीदवार हैं महिला के लिए उनको कभी मतलब कुछ भी नहीं लगता है, ठीक। बाकी सभी वर्ग जो बचे और महिला उम्मीदवार बचे उनको एक भी शुल्क नहीं देना होता है, बस फॉर्म भरते समय जाइएगा तो आप जो भी आपको फॉर्म भरने वाले पैसा लेंगे चालीस पचास रुपया वही लेंगे, ठीक। तो ये बात ध्यान में रखना है कि सभी लोगों को महिला के लिए अलग सीट आता है, जैसे पिछली बार दस हज़ार सीट आया था महिला का, इस बार भी अनुमान है कि आठ हज़ार के करीब, आठ से नौ हज़ार के करीब सीट आएगा। आप बोलिएगा कि सर इतना कैसे सीट आ जाएगा जबकि पिछली भर्ती, ये पिछली भर्ती नहीं है, पिछली भर्ती दो हज़ार बीस में ही आपका आने वाला था, ये तो दो हज़ार इक्कीस हो गया, लॉकडाउन में पूरी प्रक्रिया खत्म हो जाने वाला था, मीन्स कि मई से नया भर्ती आपको पिछले बार आने वाला था, लेकिन पूरे एक साल बाद आ रहा है। तो आप देखिएगा कि बहुत से ऐसे हैं जो कि भर्ती खाली हुई है, जैसे, जैसे यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, सीएपीएफ असम राइफल में करीब सैंतालीस हजार जवानों ने शैक्षिक सेवानिवृत्ति मांगी और इस्तीफा दिया।
तो आप देख सकते हैं कि 2015 से लेकर 2000, यहाँ पर देखिए 2016 से 2016 से लेकर 2020 तक क्या हुआ है कि सैंतालीस हज़ार ऐसे आपको मीन्स के हैं कि वो आपको मांग चुके हैं, मीन्स कि हम, हमको या तो मन से, मीन्स की मन से ही मान लीजिए रिटायरमेंट वो मान चुके हैं, ठीक। स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति मीन्स की मन से रिटायरमेंट वो मांग चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चालीस हज़ार कर्मचारी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति मांगे हैं, जो कि आपको देख सकते हैं कि सीएपीएफ में, असम राइफल में, और बाकी देखिएगा पैंसठ पैंसठ सौ से ज़्यादा जो है ये आपको अन्य जवान भी इस्तीफा दिए हैं, ये इस्तीफा दे चुके हैं। और ये कौन दिया आंकड़ा, ये, ये आप आंकड़ा दिया जा रहा है गृह मंत्रा गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय द्वारा, जो कि ये मांगा गया था आंकड़ा कि आखिर कितना जो स्वैच्छिक और कितना लोग जॉब छोड़ रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो स्वैच्छिक लिए हैं वो आपको बीएसएफ में लिए हैं, सबसे ज़्यादा जो स्वैच्छिक लिए हैं वो बीएसएफ में लिए हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो अभी ये 2016 से लेकर 2020 तक तो ये मान लीजिए स्वैच्छिक सिर्फ ले रहे हैं, बाकी जो सीट खाली है, क्योंकि दो हज़ार वो अठारह वाला भर्ती था, 2018 के भर्ती के बाद सीधे 2021 में आ रहा है, तो आप समझ रहे हैं ना, ये जो सीबीटी किया गया ऑनलाइन एग्जाम की जल्दी जल्दी हर साल डेढ़ साल के बाद आपको भर्ती लिया जाएगा, और तेरह महीने का इनका लगभग लगभग ट्रेनिंग होता है, कभी कभी कम बेसी हो जाता है, लेकिन तेरह महीने का, तो उसमें डेढ़ साल में प्रोसेस पूरा कर कर न्यू भर्ती हर साल आपको हर डेढ़ साल के बाद दिया जाएगा, ठीक, क्योंकि दो साल लग जाता है पूरी प्रक्रिया खत्म करने में। तो यहाँ पर यह प्रक्रिया तो पहले से ही जो डिले हो चुका है, अभी जाकर सब लोगों का ज्वाइनिंग हुआ है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि पिछली बार वाला अभी जाकर पूरे तीन साल लग चुका है, तीन साढ़े तीन साल लग चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि इस बार बहुत सी जल्दीबाजी में ये प्रक्रिया आपको किया जाएगा, और जो है पिछले वाला जो प्रक्रिया है उससे बहुत जल्दी किया जाएगा, क्योंकि पिछले वाला एक साल तो पूरे लॉकडाउन में बर्बाद हो गया लड़कों का समय, ठीक। और जो सीटों की संख्या है लगभग लगभग मैं आपको बता देता हूँ पचास हज़ार से ऊपर सीटों की संख्या है, ठीक। पचास हज़ार से ऊपर सीटों की संख्या अभी कोई ऑफिशियल आंकड़ा नहीं दिया गया है, लेकिन अलग अलग न्यूज़पेपर के माध्यम से ये बताया जाता है, और अलग अलग जब कोई भी आपको संसद में ये बताया जाता है कि इतना खाली है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि पचास हज़ार, जिसमें से आपसे आठ से नौ हज़ार तो पक्का लड़की का आपको आने वाला है, मीन्स कि इतना आपको आएगा, क्योंकि लड़कियों की संख्या अब जैसे ज़्यादा वृद्धि करना है, ये तो आपको पता, न्यूज़ पढ़ते होंगे तो आपको पता होना चाहिए, ठीक। तो ये प्रक्रिया है, और, और इससे रिलेटेड आपका एक ही चीज़ छूट रहा है कि हाइट कितने कितने चाहिए लोगों के भरने के लिए, ठीक। तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि हाइट में अलग MALE FEMALE दोनों को बनाना पड़ेगा, और फिजिकल कैसे होता है ये सभी सभी प्रक्रिया मैं आपको समझा दूंगा अलग से वीडियो में, ठीक। तो मैं अलग, वो अलग से वीडियो लाऊं, उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में यस लिखना है, अगर सौ यस आ जाता है तो मैं वो वीडियो आपको रिलीज कर दूंगा, ठीक। तो अब आपके पास मात्र सात दिन है, ये सात दिन में आपका दो तीन काम कर लेना है दिमाग में बैठा कर कि आपको ये देखना है कि मुझे किस क्षेत्र में जाना है, मुझे बीएसएफ में जाना है, सीआईएसएफ में जाना है, सीआरपीएफ में जाना है, आईटीबीपी में जाना है, SSB में जाना है, असम राइफल में जाना है। आपका मतलब हर कोई लोग जो है ना उनका अलग अलग, जैसे कि आईटीबीपी का काम होता है जो कि हिमालयी क्षेत्र में वो रहता है, जैसे कि आईटीबीपी का जो चाइना वाला बॉर्डर होता है उस पर उस क्षेत्र में, बीएसएफ का काम रहता है कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के, जैसे राजस्थान वाला बॉर्डर हुआ वो सबके रहते हैं, सीआरपीएफ का इंटरनल जैसे कि दंगा उंगा ये सब करना, वैसे एक दूसरे का काम लिया जाता है, एक दूसरे से ये काम ले, ले सकते हैं, जैसे जम्मू कश्मीर में एक दूसरे से काम लिया जाता है। लेकिन ये आपको जरूर देख लेना है कि हमें किस क्षेत्र में जाना है। सबसे ज़्यादा सीआईएसएफ में लोग जाते हैं, क्योंकि सीआईएसएफ का जो जॉब होता है वो आसान होता है, ठीक। सीआईएसएफ का जॉब आसान होता है, लेकिन उसका कटऑफ भी देखिएगा कि काफ़ी ज़्यादा जाता है, ठीक। जितना नंबर रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको वो पोस्ट दिया जाता है, लेकिन पोस्ट प्रेफरेंस आपको चूज करना होगा, पहले से जानना होगा कि कौन सा जॉब में क्या क्या होता है, ठीक। आप बोलिएगा तो मैं अलग से वीडियो बनाकर सभी जॉब में बता दूंगा कि कौन सा जॉब का क्या क्या है, इसके लिए कमेंट बॉक्स में आपको यस लिखना होगा, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और जो लोग भी बिहार पुलिस फायरमैन की तैयारी कर रहे हैं वो टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। कैसे टेस्ट ज्वाइन कीजिएगा चलिए उस बारे में मैं आपको बता देता हूँ।
बिहार फायरमैन भर्ती 2021 के लिए आप 30 full mock test लगा सकते हैं मात्र निन्यानवे रुपये में। आपको पता है कि अब Syllabus टेंथ लेवल पर कर दिया गया है, तो सभी क्वेश्चन आपको टेंथ लेवल पर मिलने वाले हैं, ठीक। और आपको Syllabus भी पता है कि हंड्रेड क्वेश्चन रहता है, हंड्रेड मार्क्स का होता है और दो घंटे आपको समय दिया जाता है, नेगेटिव नहीं रहता है। तो यहाँ से अगर आप प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चन डेली, आपको टेस्ट मिलेगा तीस full mock test मात्र निन्यानवे रुपया, ये कोई ज़्यादा नहीं है। आप अगर बुक भी खरीदने जाएंगे तो इससे ज़्यादा लगेगा। इसमें आपको सहूलियत भी मिलने वाला है बहुत से। यहाँ पर देख लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रश्न आपको मिलने वाला है, जैसे कि आपके पेपर में मिलता है। स्कोर के साथ लड़कों के साथ आप रैंक भी देखेंगे कि आप कितना स्कोर कर रहे हैं, ठीक। सभी प्रश्न का विश्लेषण भी होगा, एक एक प्रश्न का पॉइंट वाइज विश्लेषण दिया रहता है। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट रहता है तो उसी समय आप पूछ सकते हैं, अगर ये लगे कि क्वेश्चन में ये गलत है या डाउट है तो, और उसी समय उसका सोल्यूशन कर दिया जाता है, ठीक। तो ये सब भी आपको ये सुविधा मिलने वाला है मात्र आपको निन्यानवे रुपया में, ठीक। आप ही लोगों द्वारा पूछा गया था और आप लोगों द्वारा ही सजेशन मिला कि सर निन्यानवे रुपया रखिए तीस full mock test के लिए। आपके एग्जाम होने से पहले, एग्जाम कब है याद रख लीजिए फिर से, छः जून दो हज़ार इक्कीस को आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा बिहार फायरमैन का, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। इसके लिए क्या करना होगा आपको, एग्जाम्स टुडे जो है, एग्जाम्स टुडे ऐप्स है, यहाँ पर प्ले स्टोर से देखिएगा, ये अब यहाँ पर लोगो देख सकते हैं, इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करने वाला है, यहाँ पर बिहार एग्जाम, ये देखिए बिहार एग्जाम वाला जो सेक्शन है इसमें आना है, ठीक। ये बिहार एग्जाम वाला सेक्शन में आइएगा। अगर फ्री में क्यूज लगाना चाहते हैं तो यहाँ से बिहार एग्जाम वाला इस सेक्शन में आप क्यूज लगा सकते हैं, ठीक। लेकिन इसमें आइएगा तो PAID Course ज्वाइन कीजिएगा बिहार एग्जाम्स वाले सेक्शन में। अगर कोई दिक्कत होता है तो नीचे ये नंबर भी दिया गया है, Whatsapp number, यहाँ से आप जानकारी ले सकते हैं अगर टेस्ट ज्वाइन करने में कोई दिक्कत होता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं नंबर दे देता हूँ आपको, ठीक। ऊपर से एकदम नीचे आपको आ जाना है, यहाँ पर Bihar police fireman 2021 test series, ठीक। यहीं से आपको टेस्ट सीरीज मिलने वाला है। तीस फुल टेस्ट सीरीज आपको मात्र आपको निन्यानवे रुपया मिल रहा है, ठीक। यहाँ पर आकर यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो ऐसे ये PAID Course देखिए लिखा हुआ है, पेड में आपको तीस टेस्ट, टेस्ट आपको मिल जाएगा, ठीक। एग्जाम से पहले ये आपको करा दिया जाएगा। और यहाँ से देख लीजिएगा, इसे रिवीजन भी करते रहिएगा। काफ़ी लड़के ज्वाइन कर लिए हैं, आप भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि अब 6 जून 2021 को जो एग्जाम आपके होने वाला है, बहुत कम समय बचे हुए हैं, ठीक। एक कम समय में आपको रिवीजन भी करना होगा और आप एग्जाम दिए होंगे इससे पहले तो आप देख रहे होंगे कितना प्रेशर हो जाता है एग्जाम हॉल में कि क्वेश्चन छूट भी जाता है। तो ये सब प्रैक्टिस आप यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको वैसे लड़के भी मिलेंगे तो आपका स्कोर और आपका रैंक एक दूसरे से जब आपको कंपटीशन करेंगे तब आपको पता चलेगा कि अभी बिहार में कितना एक एक सीट पर फाइट चल रहा है, ठीक। तो इसका लेवल भी टेंथ लेवल पर है, Syllabus पर सभी अकॉर्डिंग क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।